तो गाइज वेल्कम बेक टू मैं चैनल गेम फ्लिक्स आज हम खेलेंगे संराइज हैदराबाद वोसिस डेली केपिटल सेमी फाइनल जो भी जीतेगा वो खेलेगा मुंबई के सामने तो मैं हूँ संराइज हैदराबाद तो चलिए टॉस की तरफ चलते हैं मज़ा आएगा पूरा वीडियो देखेगा फुल ऑन एंट्रोटीम इन ओन्ली ऑन गेम फ्लिक्स डेविड वॉर्नर टॉस करेंगे तो जी हाँ हमने टॉस जीत लिया है संराइज हैदरबाद हम लेंगे बाॉलिंग हम रन चेस करेंगे और इस बाॉलिंग को हम स्किप कर देते हैं जल से जल फटाफट टी एट और यह 16 और का मैच हो चुका है ड़क्वट लूइस मेथड के हिसाब से यानिकी बड़ा टोटल लेकिन बड़े टोटल के साथ पहले वाल पे चक्का डेविड वोर्न ऑन दरोल काफी बड़ा टारगेट हो चुका है 16 और के साब से काफी शांदार शॉट पाउंडरे डेविड वोर्न के नाम कमेंट करो कमेंट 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 बैरिस्टो अपना पहला बॉल खेलेंगे काफी शांदार ड्राइव लगाई है और एक ही रन मिलेगा मैं वान अफिस से आ चुके है स्ट्राइट पे काफी बढ़िया बॉलिंग डालते हुए नोकिया तो एक और के बाद तेरा रन जिरो विकेट सन्राइज हैदराबाद तूसरा और कौन आ रहा है रबाड़ा इस फिकेट टेकर आफ देस टोनरामेंट आई पील ट्वेंटी ट्वेंटी तुबाई कि और यहां वर्मने बड़ा शॉट लगाया है और पहले बॉल पर छक्का मिलेगा डेवंद वॉरनर को रबाड़ा को रबाड़ा का किया कबाड़ा हुए हुए भी सोट लगादी कि कोशिज लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ पे डेविद ब़र्न को जाना पड़ेगा फिर से टेट वोर्न अटरा रन बनाकर आउट मनिश पांडे आएंगे अभी तो रबाड़ा ने विकेट चटका ली है बैरिस्टो अभी स्ट्राइक पे एक विकेट के नुकसान हो चुका है हमारा यहाँ पर इसकी रन है और रन आ चुका है एक रन आया वाइड आया काफी बढ़िया शॉट लगाया है चार रन मिलेगे मनिश पांडे जो पहला बॉल खेल रहे थे उन्होंने चौका लगाया और एक कट मारी पॉइंट के वहाँ से जाते हुए क्या चौका मिलेगा हमें जी नहीं तीन रन तो आसानी से मिल जाना चाहिए जी हाँ तीन रन आसानी से हमें मिल जाएंगे और यहाँ पर बड़ा शॉट लगाया और चार रन मिलेंगे हमें इस्टो और एक बड़ा शॉट पावर प्ले का पूरा फाइदा उठा रहे सन्राइज है द्रपाथ 16 अवर का मैच है 148 टारगेट है जितना जल्दी हो सके पावर प्ले में रन बनाना है ताकि हम फाइनल में पहुच सके और एक बड़ा शॉट लगाने की कोशिस मिस हिट लेकिन एक रन आसानी से मिल जाएगा क्या खुबसूरत ड्राइव मारी है गाइस पहुच जबरदस्त है और फोल में 106 रन करने है क्या शानदार ड्राइव लगा यह चार चोके मारें अमने इस उवर में क्या खुबसूरत शॉट लगा है वाह क्या बड़िया शॉट मारा है बाउंस का पूरा फाइदा उठाया मनिस्ट पांडे ने कि पॉइंट और धर्ड में के पीछ में से निकाला और च्छा रन मिला और एक सुन्दर कट मनिस्ट पांडे कई तीन और मिलेंगे तीन मिलेंगे नहीं यहीं रिस्क नहीं लेना चाहिए दिस्क नहीं लेना चाहिए अच्छा खेल रहे दोनों को इस गली लगाया यह पॉंट लगाया गली ऑसिफिछ कि नो बॉल और वा बज गया में अच्छा हुआ नो बॉल था वरना में आउट था कि चलो अब फ्रीट का पूरा फाइदा उठाना है में चक्का आएगा या चौका आएगा या विकेट चे रन मिलेंगे फ्रीट पे हमें वाँ मनीश पांडे 122 मिटर का चक्का आई बाल रहे है 74 बॉल में टी एट रन्स करना है अभी भी मैश तो बना हुआ है टाइट मैच रहे गाई विकेट नहीं गवानी है किसी भी हाल में और ये कौन सा चौका है भाई अद्बूत ये खेल अद्बूत ये शाट चार रन्स और एक अद्बूत शाट अद्बूत ये खेल अद्बूत ये शाट चार रन्स कि लेकिन इतने भी कमजोर नहीं कि चार रन मिलेंगे कि अनकी हमारे सेवेंटी टू रन हो चुके 19 यहां पर 69 गेंदों में 73 रन्स करने हैं कि यहां पर और एक एक रन की मांग और एक रन मिल जाएगा है अभी पावर प्लेक खतम हो चुका है और 66 गेंदों में 68 रन्स करना है रन बॉल पड़ा चक्का रिशान सर्मा को किस ने लगाया बेरिस्टो ने या मनिश पाण्डे ने मनिश पाण्डे ने तेरा गेंदों में 39 रन्स 117 मिटर का चक्का क्या क्या खुब शूरत चक्का लगाया है छे रन मिलेंगे हमें 117 मिटर का चक्का फिर से मनिश पाण्डे 15 गेंदों में 46 रन ओ नहीं एज रगा वन बाउंस 12 रन दिये उन्होंने अभी सांट गेंदों में 54 रन करने है हमें क्या बड़ा शॉट लगाया है कसके मारा था यह तो मैंने 126 मिटर बहुत बड़ा होता है 126 मिटर का चक्का पड़े थे चे रन काफी आसानी से खेल रही है इदराबाद 124 मिटर का चक्का मनिश पाण्डे के हो चुके है भी इस गेंदों में 53 रन चार चक्के लगाया है वा मनिश पांडे जी पांडे जी कमाल करते हो मैच आसान हो चुका है यह तो फिफ्टी दो चक्के दो बल में दो चक्के तीसरा चक्का साइद है यह तो क्लीन आउट है क्लीन आउट क्लीन आउट इसमें कोई रिव्यू नहीं लेना है मैं रिव्यू खराब नहीं करना है कि फिफ्टीन एंवेंस बनाए काफी बढ़िया के लिए मनिश पांडे जी कौन आएगा अभी विजुमन साह को लाए या विलियम सन को लाए चलाओ इंडियन बैट्समि स्टेंड में भेज दिया एक सो वान थाटी सेवन मिटर का चक्का अक्सर पटेल अक्सर यह विकेट ले जाते है कि यहां पर एक रंचुरा लिया है डाइरेक हिट यहां पर विकेट मिलेगी इशान सर्मा को फाइनली और तीसरा विकेट गवाया हमने वृदिमान साहा के रूप में अब आएंगे केम विलियन सन जो कि न्यूजिलेंड के कप्तान हमारे है फाइनल में यह अच्छा शॉट नहीं था यह यार यहां पर विकेट नहीं गवानी थी मुझे जोनी बैरिस्टो के पचास रन करने थे अभी आएंगे विजई शंकर जो यहां से हैदराबाद को विजई की और ले जाएंगे विजेश शंकर विजेश दिलाएंगे हिदरापाद को अबे ये कैसा भी करता अरे यौर किम विलियंसन आउट मैच हार ना जाओ यार अब्दुल्समद अभी भी अट्रा रंच ही एक सो तीस पर पांच विकेट वाप रे बाप हैट्रिक पर आगया नोक्या तो ओ बज़ गया है एक हैट्रिक हो जाता अभी तेरा रंस जी हाँ चक्का लगाया विजेश शंकर ने अपने पहले बॉल पर विजेश की अक्सर पटेल फिर से आएंगे अपना दूसरा ओवर करेंगे अब सिफ छे रनों की दरकार सन्राइज हैद्राबाद और यहाँ पर विनिंग शॉट हमने लगाया है और छे रन मिलेंगे और हम पहुच चुके है फाइनल में मुम्बे इंडियन के साथ अगला मुकाबला होगा हमारा जी हाँ तो हमने जीत लिया है गाइस पांच विकेट से हमने जीत लिया है अगर आपको यह मैच अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल का नाम है गेम फ्लिक्स में बहुत सारे ऐसे वीडि सब बाकेर